दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Patna University का जो distance education है वो इस साल से कब से एडमिशन होने वाला है और प्लस के अंदर में आपका जो है इसके अंदर में फ़ी कितनी लगती है, कौन-कौन से कोर्स कर सकते हैं और बेनिफिट आपको क्या मिलने वाली है, Placement मिलती है और कितना सारा जो है इसमें परेशानी की आप मतलब कि एवरीथिंग जो इसमें हो सकता है वो जानेंगे। सबसे पहली बात कि जो Patna University है उसके अंदर में 2023 में अब तक Admission Date इसकी नहीं आई है और उम्मीद है कि जो बहुत ही जल्द चली आएगी। जैसे ही आएगी मैं आप लोगों को वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा और जहां तक मुझे लगता है वहां तक मुझे ख्याल से सितंबर के मंथ में आ जाएगी, क्योंकि अभी रेगुलर की एडमिशन चल रही है। रेगुलर वाले जैसे ही खत्म करेंगे एडमिशन वैसे ही फ्रेंड्स आपका distance का स्टार्ट हो जाएगा। अब आते हैं यहाँ से आप कौन-कौन से कोर्स कर सकते हैं। सबसे पहली बात कि जो लोग नहीं जानते शॉर्ट में बता दूं distance education होता क्या है। देखो, distance education करने का अर्थ हुआ है कि वैसे स्टूडेंट जो चाहते हैं कि बिना कॉलेज जाए, बिना कुछ किए हुए घर बैठे बस केवल एग्जाम देने जाए और रिजल्ट आ जाए और मैं पास हो जाऊं, मुझे झंझट उतना नहीं पालना पड़े, ना 75% अटेंडेंस का ना उतना क्लास का, जो है खुद से पढ़ के कर ले। तो वैसे स्टूडेंट बेशक इसके अंदर में एडमिशन ले सकते हैं और अपना टाइम बचा सकते हैं, या फिर जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए है। और अगर आपके मन में ये डाउट है कि सर क्या ये करने के बाद में कहीं मुझे जॉब मिलेगा, distance education क्या गवर्नमेंट जॉब का होने में परेशानी होगा या नहीं होगा, तो भाई कोई दिक्कत नहीं होता है। आप इसको कर कर आईएएस से लेकर ऑफिसर जो बनना है वो बन सकते हैं, सब जगह मान्यता मिली हुई है। आते हैं पॉइंट पर, कौन कौन से कोर्स कर सकते हैं, आइए। तो फ्रेंड्स इसमें कोर्स की अगर बात मैं करूँ तो इसके अंदर में आप एडमिशन लोगे तो आपको Patna University के ही डिपार्टमेंट से ही आपको एडमिशन लेना पड़ेगा जहां से रेगुलर पढ़ते हैं। आपको इसके अंदर में एक मंथ की क्लास की सुविधाएं देती है, बशर्ते आपको थोड़ा सा अटेंटिव होकर रहना पड़ेगा। और साथ ही साथ आपको हर इन्फॉर्मेशन इसके Offcial website पर आके यहाँ से मिल सकती है, जिसका लिंक मैं आपको डायरेक्ट दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाके चेक कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ से कोर्स की बात मैं बात करूँ तो आप यहाँ से बीसीए कर सकते हो, बीए कर सकते हो, बीकॉम ऑनर्स कर सकते हो, बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस अर्थात यहाँ से ब्लिस कर सकते हो, पीजी डिप्लोमा इन जर्नलिज्म कर सकते हो, PG diploma in financial management कर सकते हो, PG diploma in marketing management and PG diploma in operation management भी आप यहां से कर सकते हो। तो इतनी सारी कोर्स के अलावा के अलावा अगर आपको कुछ और करना है तो अभी Patna University को इस साल के लिए मान्यता अभी नहीं मिली है। जैसे कि बीएससी किसी को करना है, एमए, एमएससी, एमकॉम करना है तो इसको मान्यता अभी दी ही नहीं गई है। जितने कोर्स के लिए दी गई है वो आपके सामने में यहाँ पर हाजिर है। और वैसे बच्चे जिनका अभी तक कहीं एडमिशन नहीं हुआ है वो भी चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। अब आते हैं इसके अंदर में फ़ी कितनी लगती है, कहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, सब कुछ जानते हैं, आइए। तो फ्रेंड्स अगर आपको अप्लाई करना है तो इसके Offcial website पर आपको आकर यहाँ पर हमेशा चेक करते रहना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं आपको डायरेक्ट दे दिया हूँ। यहीं पर आपको यहाँ पर नोटिस में दिख जाएगा, यहाँ पर ऑनलाइन फॉर पेमेंट, यहाँ पर एडमिशन के लिए नोटिस में या फिर कहीं पर नोटिस आ जाएगा जहाँ पर आपको एडमिशन का लिंक दिया होगा, आप वहाँ से ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो। इसकी Patna University जो मेन वेबसाइट है उससे इसको कोई मतलब नहीं, इसका जो भी कुछ होता है सो Patna university dde के वेबसाइट पर ही होगा आपको। तो यहाँ आके आपको रेगुलर चेक करना पड़ेगा ऑनलाइन के अंदर में, और यहीं पर आपको लिंक मिलेगा जिसके तहत आप अप्लाई कर सकते हो।
दूसरी बात यहाँ पर कि इसके अंदर में एडमिशन सबका हो जाएगा, चाहे आपका कितना भी नंबर हो, बस थोड़ा बहुत एलिजिबिलिटी रहती है। आप ग्रेजुएशन में कितना भी नंबर लाए हो उससे डज not matter, बस आपका एडमिशन आप अप्लाई किए, बस आपका एडमिशन होना ही होना। इसमें सीट की कोई वैलिडिटी नहीं होती है, सीट चाहे तो इसमें कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, ना तो कुछ होता है, बस आपको अप्लाई करना है। अप्लाई कर दिए तो आपका एडमिशन हो ही जाएगा, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि एडमिशन टाइम के अंदर में आपसे ये सीएलसी भी नहीं लेती है। सीएलसी क्या होता है कि सीएलसी जब आप कहीं से भी कॉलेज पढ़ते हो तो डिस्टेंस एजुकेशन में कहीं भी एडमिशन लोगे तो इसमें सीएलसी और माइग्रेशन की कोई आपको जरूरत नहीं है। इसके, इसके बिना भी आप एडमिशन ले सकते हो। ओनली सिर्फ आपका ग्रेजुएशन के मार्कशीट दिखाकर आप पीजी में और इंटर का मार्कशीट दिखाकर आप यूजी में एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। ये सिस्टम इसकी है, आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ले सकते हो। बस आपको क्या करना है कि एडमिशन, इसमें कोई मेरिट लिस्ट नहीं आती है, कुछ नहीं होता है, बस आपको सीधे एडमिशन लेना होता है, डायरेक्ट एडमिशन आपको होती है। बस लिंक आएगा और डायरेक्ट आप एडमिशन लोगे। देखिए यहाँ पर जो आपको पैसा लगने वाला है वो इसके अंदर के अंदर में जो आपका एक साल का पीजी डिप्लोमा इन जर्नलिज्म करने का आपको छह हजार रुपये लग जाएगा। बैचलर इन लाइब्रेरी ब्लिस बोलते हो, ब्लिस का सिर्फ एक साल जितनी एक साल की कोर्स होती है ब्लिस, उसमें आपको नौ हजार रुपया लग जाएगा। मेन पॉइंट यहाँ पर यह है कि इसके अंदर में अभी भी जो भी आपका चीज होगी वो चार साल का अपडेट नहीं हुआ है अभी तक। डिस्टेंस एजुकेशन में अभी भी तीन साल की कोर्सेज हो रही है, तो आपकी एक साल वहाँ से ही बच सकती है, लेकिन अभी कोई ठीक नहीं है। हो सकता है कहीं इसकी एडमिशन टाइम आएगी तो उस समय आपको चार साल की कोर्स फिर से कर दी जाएगी। अब देखिए यहाँ से जो आप बीकॉम करोगे तो मैं आपको ऑलरेडी इसका फी बता दिया हूँ, जो कि आपको सामने में नजर में आ रहा है एट थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी के आसपास, ठीक है। मतलब कि नौ हज़ार रुपये आप यहाँ समझ सकते हो। बस उसके लिए आपको टेन प्लस टू आपका पासिंग सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए। इसके अंदर डिप्लोमा लगा या फिर आपको सप्लीमेंट्री लगा, कुछ भी लगा, कोई मतलब नहीं है, बस टेन प्लस टू का पासिंग सर्टिफिकेट आपका रहना चाहिए। Bachelor of commerce computer application करोगे टोटल यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये आपको लगेगा। और अगर आप एस सी एस टी के अंदर में आते हो तो थोड़ा बहुत आपको छूट भी मिल सकता है। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर आपको यहाँ पर बी सी ए करना है तो आपको टेन प्लस टू के अंदर में ट्वेल्थ के अंदर में साइंस रहना कंपलसरी है। साइंस के साथ में मैथ अगर नहीं रखे हुए तो फिर आप कहीं से भी किस इंडिया में कोई भी जगह से आप बी सी ए नहीं कर सकते हो। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका। जनरल के अंदर में फिफ्टी परसेंट आपका पास मार्क्स रहना ही चाहिए आपका। अगर आप यहाँ से ब्लीच करते हो तो मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी कि यहाँ पर सेवन थाउजेंड रुपये लगता है और बीए का मैं आपको ऑलरेडी यहाँ बता दिया हूँ, बाकी तो आपको पता ही है। तो वैसे मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि एप्लीकेशन जो फॉर्म आप अप्लाई करोगे उस समय के अंदर में तीन सौ पचास रुपये आपसे जो है कि आसपास, पिछले साल तो यही था तीन सौ पचास रुपये, इस साल हो सकता है कहीं चेंज हो, चेंज हो गया होगा, लेकिन तीन सौ पचास रुपये के आसपास आपका यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म का चार्ज लगता है आपको विथ इंक्लूडिंग विथ प्रोस्पेक्टस के साथ में। तो आप चाहे तो ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों एडमिशन ले सकते हो। आप चाहे तो ऑनलाइन भी कर लो या फिर ऑफलाइन जाकर आपको अशोक राजपथ में Patna University आपको बिलोंग करता है, जाके वहाँ से भी एडमिशन आप ले सकते हो। Patna University के मेन डिपार्टमेंट में ही इसके D D, D D E education के डिपार्टमेंट खुला हुआ है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आपका यहाँ पर काम हो जाने वाली है। अब यहाँ पर आप ध्यान देने योग्य बात यहाँ पर यह है कि इसके अप्लाई करने के जस्ट पर इसमें डायरेक्ट एडमिशन होता है, कोई मेरिट लिस्ट नहीं आती, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ।
और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपको जो बीसीए का जो लग रहा है ना आपको टोटल यहाँ पर, तो आप जो है तीन साल का आप छत्तीस हज़ार रुपये के आसपास लेके चलना, क्योंकि इतना पैसा तो इसमें लग ही जाता है। वैसे आप रेगुलर से करते हो तो इससे कहीं ज़्यादा ही लगेगा, एक लाख के आसपास उसमें लग जाता है, ये थोड़ा सा कम ही पैसा। तो बस दोस्तों Patna University के dde एजुकेशन के बारे में बस इतना ही था। आई थिंक मेरे ख्याल से जितनी भी डाउट होगी सब खत्म होगी होगी। अगर आपको भी अभी तक एडमिशन आपका नहीं हुआ है, वेट कर रहे हो और आपको इन सभी कोर्स जो मैंने बताया उसमें एडमिशन लेना है, तो थोड़ा इंतजार कर लो, Patna University का dde का आने वाला है और मैं आपको उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। इसके अलावा दोस्तों एल एन एम यू अर्थात ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी में भी dde होता है, डिस्टेंस एजुकेशन। आपको बिहार यूनिवर्सिटी में भी डिस्टेंस एजुकेशन होता है, बी के एस यू में भी होता है, बाकी सब यूनिवर्सिटी का होता है। तो मैं आपको आने वाले दिनों के अंदर में सभी यूनिवर्सिटी का फुल इन्फॉर्मेशन के साथ में मैं आपको बता दूंगा कि यहाँ से क्या करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। आप Patna University बात करो तो Patna University के अंदर में Placement की अगर मैं बात करूँ कि Placement होता है या फिर नहीं होता है, तो पहली बात कि इसके अंदर में कोई भी वोकेशनल कोर्स तो है नहीं, बीसीए है एक बस्ती बचा हुआ, बाकी सब तो है नहीं। और बीसीए के अंदर में क्या है कि आप डिस्टेंस एजुकेशन से कहीं से भी पास करो, चाहे आप बीएचयू से डिस्टेंस एजुकेशन करो या फिर आप करो डीयू से या फिर कहीं दूसरे यूनिवर्सिटी से, डिस्टेंस एजुकेशन के अंदर में कोई भी आपको जॉब Placement नहीं देगी, ठीक है। ये कड़वी सच्चाई आप मान लीजिए, Placement आपको कोई भी नहीं देगी। और कंपनियां जो है ना डिस्टेंस वोकेशनल कोर्स जो बच्चे करते हैं, अगर वो डिस्टेंस से करते हैं तो थोड़ा कम उसकी वैल्यू करती है कम, क्योंकि अगर आपको प्राइवेट जॉब लेना है तो थोड़ी कम वैल्यू करेंगी। अगर आपको गवर्नमेंट जॉब लेना है तो ठीक है, अगर प्राइवेट जॉब लेना है तो आप वोकेशनल जो है रेगुलर से करने के ही बारे में सोचो। और Placement आपको डिस्टेंस से नहीं रेगुलर से ही हमेशा मिलती है। डिस्टेंस बस आपको आप कर लोगे तो बाहर में जाके आप जॉब मांग सकते हो। तो फिर से वही बात आ जाती है वैल्यू की बात। तो थैंक यू सो मच, मेरे ख्याल से मिलता हूँ फिर से नेक्स्ट और फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय।